बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com नवस्कार भविश्य फल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है बोलिए जैय सिरी कृष्णू मैं हूँ astrologer प्रवीन में सिरी आज हम आपको बताएंगे 3 अप्रेल 2021 का दिन आपके लिए कैसा रहेगा आपकी जन्प की तारीक के हिसाब से सबसे पहले बात करते हैं लखी नंबर 1 की जिन लोगों का जन्प किसी मैने की 1 तारीक, 10 तारीक, 19 तारीक या 28 तारीक को हुआ है उनका लखी नंबर बनता है 1 एक नंबर वालों के लिए आज का दिन धनलाब कराने वाला है आपके मान समान को और इंक्रीज करने वाला है यानि दिन शुब है इस दिन का अच्छे तरीके से इस्तमाल करना है किसी भी काम में आलश्य नहीं करना है क्योंकि शनिवार का दिन है ज्यादा काम अगर आपके पास है तो उसे मैनेज करके करिए यदि कम काम है तो उसे समय पर पूरा करिए यानि कोई भी काम छोड़ना नहीं है आलश्य की वज़े से इस दिन का अच्छे तरीके से यूटलाइजेशन करें लगे नमबर एक वाले अच्छा फायदा कमाएंगे शनिवार के दिन भी उनको लाब होगा और अच्छा लाब होगा तो इस दिन का अच्छे तरीके से उप् थोट्स को जगै ना बराने दे उपाय क्या करें कि आज गैत्री मंत्र का एक माला जाप करें तुलसी की माला से गैत्री मंत्र का चाप करेंगे तो बहौत शुब रहेगा मन खुश होगा और दिन अच्छा बीतेगा बात करते हैं लखी नमबर दो की जिन लोगों का जन किसी मेनी की दो तारिक, 11 तारिक, 20 तारिक या 39 तारिक को हुआ है उनका लखी नमबर बनता है दो दो नमबर वाले अपने मन में किसी भी तरह की घवराहट को जगय ना दे शांत रहे, confidence को बढ़ाइए और अपने काम को manage करके पूरा करिए आपको लग रहा होगा काम बहुत ज़्यादा है, शनिवार का दिन है तो घवराइए नहीं, manage करिए कि ये काम में इतने बज़े करूँगा, इतने बज़े करूँगा और पूरा time table set करके करिए, सारे काम भी ह हो जाएंगे और tension बिल्कुल नहीं लेना है, अपने मन को tension free रखने का प्रयास करना है, अपने रिष्टेदारों की बातों से दिल को नहीं दुखाना है, अपने दिल को बिल्कुल मत दुखाईए, कि हमारे रिष्टेदार ने, हमारे घर परिवार वाले ने ऐसी कोई बात क एक कान से सुनिये, दूसरे कान से निकाल देने, बिल्कुल मस्त मिजाज के साथ अपना दिन बिताए, दिन आपके लिए अनुकूल है, खान पान ठीक रखना है, जो चीजें आपके स्वास्त के लिए अनुकूल नहीं है, ऐसी चीजों का सेवन करने से बचना है, और पर ना आने पाए इसलिए बहुत धैरे रखना है उपाय क्या करें कि आज भगवान शिव का पूजन करें भूले नाथ को जल अर्पित करिए और ओम नमा शिवाय का जाप कर लिजे सब कुछ अच्छा रहेगा बात करते हैं लखी नमबर तीन की जिन लोगों का जन किसी मैने की तीन तारिक बारा तारिक 21 तारिक या 30 तारिक को हुआ है उनका लखी नमबर बनता है तीन तीन नमबर वाले आज अपनी एगो को बिलकुल डाउन रखें और बिनमर होकर के लोगों से बात चीत करिए अगर आपको अपनी बात किसी के सामने रखनी है तो बिलकुल बिनमर होकर के रखें आप देखेंगे आपको बहुत फायदा होगा आपका मान सम्मान बढ़ेगा और धनागमन के नए रास्ते भी खुलेंगे अपने से जो उम्र में बड़े लोग हैं उनकी सलाह लेकर के बड़ा फैसला करेंगे तो उससे आपको लाब होगा यदि आप अपने काम से रिलेटेड कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो उस पर ध्यान रखिए आपके घर के जो बड़े बुजूर्ग हैं उनकी सलाह जरूर सामिल करें और हाँ यदि यात्रा पर जाना चाहते हैं तो यात्रा के लिए अनुकूल समय है यात्रा से लाब की योग बन रहे हैं उपाय क्या करें कि आज अपने घर के मंदिर में एक घी का दीपक जलाएं और भवान विष्णू की आरती करके दिन शुरू करें बहुत शुब दिन बीतेगा आपका बात करते हैं लखी नंबर चार की और उनकी मुलाकात से आपको फायदा होगा यदि किसी मिटिंग पर जाना चाहते हैं तो जरूर जाएगा उससे भी लाब की योग बन रहे हैं विशेस आपके लिए सलाह यह है कि अपनी वानी पर नियंतरन रखना है जब आप लोगों से बात चीत करेंगे तो धैर से बात करेंगे जितना जरूरी हो उतना ही बोलेंगे उपाय क्या करें जिससे और दिन शुब हो आपको फायदा हो आज नुमान चालिसा पढ़ के दिन के शुरुवात करेंगे बहुत शुब रहेगा बात करते हैं लखी नमबर पांच की जिन लोगों का जन किसी मेने की पांच तारिक चौदा तारिक या तेज तारिक को हुआ है उनका लखी नमबर बनता है पांच पांच नमबर वालों के लिए आज का दिन धन लाब कराने वाला है आप जो भी काम करेंगे उससे फायदा होगा तो धन से सम्बंधित जो एक्टिविटी करनी है काम करनी है वो जरूर करिएगा उसके अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे यदि कहीं यात्रा पर जाना चाहते हैं तो यात्रा भी आपके लिए नुकूल रहेगी अपने घर परिवार और करीबी लोगों के साथ यदि आपने कोई वादा किया है उनसे कुछ कहा है तो उस वादे को अवाश्य निभाईएगा उपाय क्या करें कि आज भगवान गणेश की आरती करके दिन शुरू करिये बहुत शुब रहेगा बात करते हैं लखी नमबर 6 की जिन लोगों का जन्म किसी महने की 6 तारिक, 13 तारिक, 6 तारिक, 15 तारिक या 24 तारिक को हुआ है उनका लखी नमबर बनता है 6 6 नमबर वाले अपनी वाणी को विशेश रूप से नियंतरन में रखें आज अगर आप अपने घर परिवार वालों से बात कर रहे हैं या किसी बाहर के लोग से बात कर रहे हैं तो ऐसी कोई बात न बोलें जो सामने वाले को परिशान करें फिर बाद में आपकी टेंशन को बढ़ाए इसलिए बिल्कुल कूल हो करके अच्छे शब्दों का प्रियोग करके अपनी बात रखनी है छे नंबर वालों के लिए आगे आने वाला समय बहुत शुब है यदि धन को लेकर के कोई समस्या है तो धहरे रखिए ये समय अपने खर्चों को कंट्रोल में रखने का है 16 तारिक या 25 तारिक को हुआ है उनका लखी नंबर बनता है शनिवार का दिन है हर काम धहरे से आराम से शुरू करना है किसी भी तरह की तेजना या उतावले पन से बचना है यदि कोई आप से कोई बात कह रहा है और उनकी बात आपको अच्छी नहीं लग रही है तो भी शांत रहना है धहर सात नंबर वालों के लिए यदि यात्र पर जाना जरूरी हो तो यात्रा पर जाएं तो अपनी दवाईयां साथ ले करके जाएं सौस्त को ले करके एलेट रहें बाहर का खान पान करने से बचे टो अच्छा रहेगा उपाय क्या करें कि आज अपने घर के मंदिर में इस्ट देव को प्रणाम करें और एक सुगंधी धूप अवश्य जलाएं आपके लिए शुब रहेगा बारी आगए लखी नमबर आठ की जिन लोगों के जन किसी मेंने के आठ तारीक 17 तारीक या 26 तारीक को हुआ है उनका लखी नमबर बनता है आठ आठ नमबर वालों के लिए आज का दिन शुब है घर परिवार से आपको सहयोग मिलेगा यदि आप कहीं काम करते हैं तो लोग आपके काम की तारीफ करेंगे तो मान सम्मान बढ़ाने वाला दिन है और धन लाब भी हो सकता है तो आज के दिन का शनिवार का दिन है बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करना है बहुत अच्छे से मेहनस से काम करना है क्योंकि आपक करते हैं बहुत शुब रहेगा बारी आ गई लखी नंबर नौ की जिन लोगों का जर्ण किसी मेने की नौ तारिक 18 तारिक या 27 तारिक को हुआ है उनका लखी नंबर बनता है नौ नौ नंबर वाले आज जो भी काम करना चाहते हैं उसे समय पर पूरा करने की कोशिस करें शनिवार का दिन है किसी भी काम में आलास मत करियेगा अपने काम को समय पर पूरा करें यदि किसी से कोई वादा किया है घर परिवार वालों के साथ तो इस वादे को जरूर निवाना ह आते हैं खास करके इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड तो अभी रूप जाएं। स्वास्त को लेकर के एलेट रहना है लंबी दूरी की यात्रा से आज बचना है। उपाय क्या करें आज हनुमान चालिसा पड़ के दिन शुरू करें शुब रहेगा। भविश्य फल में आज बस इतना ही कल फिर होगी आपसे मुलाकाद भवान कृष्ण आप पर करपा करें आपके जीवन की समस्त बाधाओं को दूर करें बोलिए जैश्री कृष्ण